नमस्कार दोस्तों माईने मिजभूपें सर्मा मोटी बिजनेस पीकर और बिजनेस को बहुत ही लाजबाब टॉपिक पर चर्चा करने जा रहा हूँ यहाँ पर मैं आपको यह बताऊंगा कि 2000 रुपे की मात्र मसीन से आप आराम से यहाँ पर 10 तरीके के बिजनेस कर सकते हैं और जब आप 10 तरीके के बिजनेस करते हैं तो यहाँ से कोई न कोई बिजनेस आसानी से आपका चल जाता है तो सिर्फ मेरा यह वीडियो बनाने का मकसद है यह कि अगर आप एक middle class family से belong करते हैं गरीब आदमी है आपके पार दो चार पांस जार रुपे हैं तो यह business आप आसानी से start का सकते हैं बट यहाँ पर ऐसा नहीं है सिर्फ 2000 रुपे ही आपके invest होंगे अगर आपके आप एक किसाने और गाउं से belong करते हैं तो आप अहराम से 2000 रुपे से इसको start कर सकते हैं जतना आपका profit होता जाएगा उसी तरीके से आप इसमें aid करते चले जाएंगे और धीरे धीरे आप यहाँ से लाखों रुपे तक की कमाई तक जा सकते हैं जो machine की बात कर ल है और धीरे धीरे 800 के बिजनेस से आप जो है 2000 की machine प्लस 800 का raw material से अगर आप स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर आप एक महीने में लगबग आप 15-20,000 रुपे यानि की 8000 के material से आप 15-20,000 रुपे आराम से कमाई कर सकते हैं जब आप 8000 का material समाप्त होता है फिर आप 8000 का खर मतला बहुत है क्योंकि गाउं में गाउं में जो है सामान सास्ता आपको मल जाता है रो माटेरियल से SERST rans हम जाता है जिसे city area में यही चीज महेंगी मिलते हैं जब डारेक्ट किसान से खरीदते हैं तब आपको सस्ता मिलता है जिसे कि अगर गहूं की बात करें जब किसान के घर में होता है तो पंदासों से आप आराम से 10% का इंक्रिमेंट हो जाता जो आप आसानी से कर सकते हैं तो देखिए जहां पर बात आती है अगर आपके पास भारी मात्रा में पैसा होता है तो आप इस बिजनेस को अगर भारी मात्रा में आपके पास पैसा है तो आप इस बिजनेस को आसानी से कर सकते हैं ले फिर नवरात्री के अलावा बहुत सारे जो है सोमवार मंगलवार इस तरीके से जो भी पूजनिये दिन होते हैं जिनको लोग पूजा करते हैं इन दिनों में क्या होता है पंच मेवा जो है लोग खरीदने जाते हैं अब यहां पर आप 1200 की एक मसीन लेते हैं जिसे हम सब्सक्राइब वैसमें मिला देते हैं फिर आप फैक करते हैं उसे ग्यारा रुप्य किस रुपे क्याओं रुपें इक रुपे यह वह जाता है और यह जो है आठञार का जबाव सामान लेकर के आते हों टो टो्टल सामान जो लिए ज़्यादी कौन से क्या ड़ीमें आपki निकल आतीमाल यह ठीमाल चाश्ट की 300 में पड़ जाती है ती 13 उम से भाग कर दीजै जो है यह आपका पचास ग्राम कितने का पड़ता है, कितने की पैकिंग बना रहें, तो वो लोगों को दे रहें, अगर आप पचास ग्राम की पैकिंग बना रहें, तो चालिस ग्राम ही पैक करें, उसमें, चालिस ग्राम ये एमल का सिस्टम होता है, चालिस ग्राम पैक करके पचास ग्राम के अब आप आराम से ले सकते हैं यही अलेड़ी दुनिया करते हैं जो आप एक लिटर की ऑल की बोटल खरीदने जाते हैं उसमें नौ सो पचास हमेल होता है और वहीं गरादा प्रहसान होने क्यों सकता नहीं इससे हम कहते हैं सक्रपेकिंग यहाँ पर भी 12 की मसीर आती और आराम से आपfikन क्ष ăn कर सकते हैं या पर टाम नियुद्ग सकता नहीं जिद्धा दिमाग लगाने क्या सकता है डार्यक्ट आपके नीर्स्ट जहाँ कहीं भी इसमें कोई भी बवाल नहीं होता और ये खराब होने के चांसे भी इसमें नाके बराबर होते हैं तो वहाँ समय आप अरहां से से भास कर सकते हो। अभर आता है थर्ड नम्बर पर सकते हो। सबी लोग खुला बेच रहे हैं किसी को घर लेके जाना होता है तो वो क्या करता है पनी में पैक करता है दूसरी पनी में क्या करता है जो है दूसरी पनी में दूसरी पनी जो होती है उसमें पानी पैक करता है आप वहां पर आप क्या कर सकते हो बर्फ अपने साथ रखो और व पे का अलग-अलग packets pack करके रख लो जैसे ही कोई आता है आराम से वहाँ पर जब आप किसी को बर्फ यानि कि ठंडा पानी जो है बतासे का ठंडा पानी दोगे तो हंड़ेट परसंट उसे इंट्रेस्ट लगेगा मतलब लगेगा वो जरूर उसे खाना पसंद करेगा अपने घर भी ले करके जाएगा यह एक यूनिक बिजिंस अडियाज है बहुत लोग कम से कम लोग इसे करें सो में एकाद लोग आपको करते होएं मिलेंगे नेस्ट आ जाता है सेवन नंबर पे दिखिए अगर आप इसे मैनुफेक्चर करते हैं तो यहां पर आपका ज्यादा पै शब्सेंट अलग से आती है वहां पर पर दाले फिर इस तरीके से मिला दीजिए बिलाने के बाद आप आप दस तुर्ट दस पीश 5 पीश 12 आठ पिस तरीके से आराम से आप मार्केट में सल करना स्टार्ट कर दीजिए जहां से आपका यहां से भारी प्रौफित हो सकता है नेस्ट नमबर पर बात करें तो बिंदी पैकिंग मसीन देखें यह आप अगर आप छोटे गाउं से बिलॉंग करते हैं तो वहाँ पर आपको लगबग 2-5 पैसे आपको पृतिपीस प्रॉफिट होगा अगर वही आप सिटी एरिया से बिलॉंग करते हैं तो यहाँ पर आप पांच दस रुपे का आराम से जीरक कर दिजे लेकिन इन सारी चीजह जो मैं बता रहा है इनका सब ब्रांड देना बहुत जुरूरी है 5-10 रुपे का जीरक कर कि आराम से लोगों को दे दीजे लोग ले करके जाते हैं यूज करते हैं फिर आ आप राइश श्री करवाने के बाद आप आप से वीच्छ मिलाना है इंग्रीडेंस खरेंश एक पे पाकट में पैक प्रकर के आराम से आप अब स्टार्टी में किसी से क्टल खरी लेते हो फिर आपकी ईरिया में भी पितायी करवा करहा हूं फिर जेसे पांस रूपई व्यक्त के पैकेड में करो और उसी 1200 की मसीन से पैक करके फिर आप डोर टू डोर भी सेल कर सकते हो जो एक किराना स्टोर कर सकते हो फ्रंचाईजी भी ले सकते हो आपके प्रोफिट के पैसे के कोडिंग होगा फिर नेस नंबर पे दूसरे नंबर पे आ जाता है हल्दी मैनुफेक्ट्रिंग ये भी एक बिजनेस है यहां से भी आप भारी प्रॉफिट आने का सकते हो इसे भी आप पिछाई करके फिर इसे पैक करो और लोगों को जा करके दस रुपे पंदा रुपे के पैकेट दे दो फिर फर्स नंबर पर आ जाता है धनिया धनिया भी एक तरीकी का आप स्टाइटिंग में खर के दो आरा, आप एक किलो पांच किलो फांच किलो भारी पानच ऐसा सक्ऽा ग्राम, सौगृताज sopr कर्व पांच रुपे दस क्रुपे सुफेटिंग बना करके होटल में, कांटीन में जो भी मोटल्स होते हैं उन जगवों पर फेंपकेट्ट के सप्लाई करो पांच किलो, की तरीके से भारी प्रॉफिट आने का सकते हैं तो दोस्तों आसा करता हूं आप पूरी तरीके से समझ गयोंगे कोई जानकारी मिस रहेगी कमेंट्स करके बताना तो जरूर मैं आपकी करना की कोशिच करूंगा मिलता पर किसी अमेजिंग और फैक्टबल वीडियो में तब त सकते हैं ग compare शाल कीजयिस करें झाड मिलता की स्वारी मिलता की जा फ्मेज में उ सकते हैं गलताज हैं जानीज स्मस्तों आसा करें आसा करेंसका।